आप सभी का हमारे चैनल पर बहुत हार्दिक स्वागत है। रीट एग्जाम 26 सितंबर को होगी या नहीं होगी, इसको लेकर के काफ़ी कंफ्यूजन है। काफ़ी न्यूज़ चैनल है वो फैक्ट और तथ्यात्मक टिप्पणी के साथ आपको बता रहे हैं कि रीट एग्जाम 26 सितंबर को नहीं होगी, लेकिन क्या वास्तविक स्थिति क्या है, काफ़ी लोग कह रहे होगी, इसको लेकर के पूरी आपको अपडेट इन्फॉर्मेशन अभी मैं आपको दूंगा। जो साथी मेरे इस चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर किए, शेयर करें। इसी के साथ में कुछ बीएड और बीएसटीसी कैंडिडेट की तरफ से कई सवाल पूछे गए जो बीएसटीसी बीएड विवाद की आ, को लेकर के जो कानूनी सवाल भी हैं और कुछ तथ्यात्मक सवाल भी हैं, उनका जवाब देना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बीएसटीसी वालों के भी डाउट क्लियर होंगे तो इसी के साथ में बीएड वालों के भी जो डाउट हैं वो क्लियर होंगे। क्योंकि आपको ये सवालों के जवाब जो इससे पहले जो दो तीन वीडियो अपलोड किए वो आपको ये हेल्प करेंगे कि आपको रीट लेवल वन की बीएड वालों को तैयारी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, उनकी आपको विश्ले जो आपको तथ्यात्मक जो आपकी विश्लेषण करके पूरी जानकारी आपके समझ में आ जाएगी। आप इन जवाबों को सुनने के बाद इसके बाद जो आपको दो तीन वीडियो जो हैं जो बनाए हैं, एनसीटी, केंद्रीय विद्यालय संगठन, कानून बनाने की प्रक्रिया, यूपी का सुप्रीम कोर्ट का फैसला, बिहार हाई कोर्ट का फैसला, डीएसएसबी का मामला, वो तमाम चीज़ें मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। अब जो पहले सवाल उठाते हैं और उसके बाद में इसी में आपके रीट एग्जाम के बारे में बात करूंगा मैं। जो सबसे अहम जो सवाल है वो ये है कि किसी चैनल ने पूछा था कि कमेंट करके कि जो आरटीआई में जो दस्तावेज आए हैं उनकी लीगली कोई वैलिडिटी, कानूनी वैधता नहीं है। इसी के साथ में जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के 15.5 बिंदु का भी सवाल पूछा गया जो बहुत महत्वपूर्ण है। इसी के साथ में नितिन जी ने बिहार के कुछ मामले की बात करी, तो इसी के साथ में कुणाल चौधरी जी ने यूपी के सुप्रीम कोर्ट के मामले की बात करी। इसी के साथ में ललित राठौड़ जी ने कहा कि क्या राज्य सरकार के पास पावर है जो बीएड को बाहर कर दे, इन कानून को मानना बाध्य है या नहीं। और इसके साथ में एनआईओएस का जो डीएलडी कोर्स को लेकर के डाउट है, रीट लेवल वन की बीएड वाले तैयारी करें या नहीं करें, कई और सवाल हैं, अहम सवाल हैं, उन सभी के सवालों के मैं जवाब पॉइंट वाइज दूंगा और साथ में ही मैं जो रीट एग्जाम है उसकी बात करते हुए चलूँगा।
साथ ही जो रीट, जो आपका सबसे अहम सवाल जो आरटीआई दस्तावेजों की है जानकारी, जो कानूनी वैधता, जब राफेल का मामला जब सुप्रीम कोर्ट में चल रहा था, सुप्रीम कोर्ट के जज के एम जोसेफ ने उस समय टिप्पणी कर रही थी, किसी ने आरटीआई डॉक्यूमेंट रखा था तो गवर्नमेंट ने अपोज किया था कि आरटीआई कानून के ये डॉक्यूमेंट रखे इनको कंसिडर क्यों कर रहे हैं। तब के एम जोसेफ ने टिप्पणी की थी कि आरटीआई वो कानून है, वो दस्तावेज हैं जिनके बेस पर कानून बनाने की प्रक्रिया, घोटाले, भ्रष्टाचार, करप्शन जो भी हैं वो पूरी चीज़ें खुलासा हो सकते हैं, जिसमें बड़ी-बड़ी हस्तियां जेलों में जा सकती हैं और गई भी हैं। तो आप समझ गए होंगे उसकी वैलिडिटी कितनी, उसका डॉक्यूमेंट की रोल, उसकी इंपॉर्टेंस कितनी है। जब ये बात सुप्रीम कोर्ट ने कही, आप मीडिया में चेक, आप गूगल पर चेक कर सकते हैं। और भी कई हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के फैसले आए हैं इस बात को लेकर के। इसी के साथ में आप उस कानून के दस्तावेजों की उन्होंने कहा कि हमने मनीष सिसोदिया के साथ काम किया है, तो और मैंने सोचा कि इतने बड़े आदमी हैं तो ये तो बहुत मामूली सवाल है, पता होना चाहिए। यदि उनके साथ काम किया है तो आप बीएसटीसी बीएड विवाद में बीएड को डीएसएसबी में कैसे बाहर कर दिया और वहाँ की कोर्ट का फैसला क्या रहा, आप एक बार मनीष सिसोदिया से जाकर के मिलाइए और राज्य सरकार के पावर के बारे में भी आपको बता देंगे। आरटीआई जो कानून है उसमें इंडियन एविडेंस एक्ट है, वो उसमें मान्यता दी गई है, उस कानून को यूज किया जा सकता है दस्तावेज के रूप में। आप इंडियन एविडेंस एक्ट पढ़ लीजिए। आरटीआई बनाया क्यों गया उसका मूल उद्देश्य पढ़ेंगे तब भी आपको मालूम चल जाएगा। आरटीआई में सीपीआईयू जो ऑफिसर होता है उसके पास पावर वही होता है जो रिकॉर्ड में अवेलेबल होती है, वो इन्फॉर्मेशन दे सकता है। किसी प्रश्नात्मक काल्पनिक सूचना का अपने मन गढ़त से जवाब बना करके नहीं दे सकता। जो जवाब जो रिकॉर्ड में होता है उसी की फोटोकॉपी या उसी को लिख करके दे सकता है, हूबहू कुछ भी नहीं कर सकता। तो उसकी वैलिडिटी है सुप्रीम कोर्ट में और कई फैसले हुए हैं। इसी के साथ में नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का जो 15.5 बिंदु मुझे पढ़ने की कहा, उसमें बीएड इंटीग्रेटेड कोर्स है, अभी भी वैलिड है, अभी भी शामिल कर रखा है उसको। और उस कोर्स को पूरे में बात भारत में करने की कही है एक यूनिफॉर्म कोर्स की, वो 2030 तक की करी। आप बीएड को 2030 तक शामिल कर देना, तब तक डीएलडी वाले सभी हैं वो नौकरी लग जाएं जो भी है और संख्या कम हो जाए और डीएलडी कॉलेज को बंद कर दो, कोई दिक्कत नहीं, कॉलेज को बंद कर दो ना, इंस्टीट्यूट को, कोर्स को बंद कर दो, क्योंकि बाकी उसमें थ्री इयर्स का जो ग्रेजुएशन का कोर्स है वो सब बंद हो जाएंगे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के वजह से। लेकिन अभी तक नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आने के बाद कितना टाइम हो गया आपको मालूम है। जो बीए, बीएससी, बीकॉम जो भी ग्रेजुएशन कोर्स हैं क्या चार साल के हुए, जो सब पॉलिसी के तहत चार साल के बताए थे, उसमें यह भी लिखा गया जो 15.5 है उसमें 2030 तक का बोला है। इसी के साथ में जेएस वर्मा कमीशन की रिपोर्ट के बारे में बोला है। मैंने बताया है कि जेएस वर्मा कमीशन ने एनसीटी के लिए बनाया गया था और उसी के लिए गठित किया गया था विवादों को खत्म करने के लिए। उसमें एजुकेटिव काउंसिल गठित करना और उसमें एजुकेशन स्पेशलिस्ट के साथ फीडबैक मैकेनिज्म कानून बनाने की प्रक्रिया, पूरी शक्तियां दी गई। उन शक्तियों का उस कानून बनाने में कितना उपयोग हुआ है वो आप पीछे वाला वीडियो देख सकते हैं। जेएस वर्मा कमीशन भी पढ़ लीजिए आप, पूरे पंद्रह पॉइंट का बिंदु उसमें जेएस वर्मा कमीशन बताया हुआ है।
आप देख सकते हैं इम्प्लीमेशन करने में टाइम लगता है और इम्प्लीमेशन करने में टाइम लगता है जब किसी कानून को, तो उसके लिए छूट मिलती है, तभी उसमें 2030 तक की छूट दी गई। एनसीटी ने छूट नहीं दी क्योंकि ब्रिज कोर्स नहीं करवा पाई तीन साल में। किसी ने कहा था, नितिन जी ने कहा कि ब्रिज कोर्स का काम तो एनसीटी पर, कुणाल चौधरी जी ने कहा था कि ब्रिज को कोर्स का काम एनसीटी पर छोड़ दो, वो तो क्या करना है क्या नहीं करना है बीएड वालों को, आ, वो एनसीटी तीन साल में ब्रिज कोर्स के बारे में रूल ड्राफ्टिंग कोर्स नहीं बना पाई, कॉलेज नहीं बता पाई कि वो क्या कर पाई, इसीलिए छूट चाहिए इम्प्लीमेशन के लिए। जो आपके केंद्रीय विद्यालय संगठन की जो एनसीटी के गजट नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग वो ट्रेंड तभी होते हैं एनसीटी के अकॉर्डिंग जब वो सिक्स मंथ का ब्रिज कोर्स कर लेते दो वर्ष के अंतर्गत। आज वो अयोग्य हो गए, अवैध तरीके से लगे हो जाएंगे जब उनके दो वर्ष के बाद भी ब्रिज कोर्स नहीं कर पाएंगे। इसी के साथ में जो एनसीटी पर छोड़ा हुआ था, यूपी का मामले के बारे में बात का, यूपी का मामला पूरे डिफरेंट था, बीएड को वहाँ चैलेंज नहीं किया गया था और वो उनके डबल बेंच और सुप्रीम कोर्ट के आदेश में भी लिखा लिखा गया, आप देख सकते हैं। मैंने पहले भी कई बार कहा है कि राज्य सरकार के ऊपर पावर था कि उसको आ, शामिल करता है या नहीं करता है, लेकिन आप लोग मान नहीं रहे थे। यही बात उसके यूपी के सुप्रीम कोर्ट में लिखा गया है कि बीएड को चैलेंज नहीं किया गया, केंद्र सरकार ने लागू कर दिया, उसके बाद राज्य सरकार ने शामिल कर दिया। तो अब एक ही कानून बचता था कि या तो आप एनसीटी के कानून को चैलेंज करो और भारत सरकार को चैलेंज करो, बीएड को चैलेंज करो, वो काम किया नहीं तो आपको कैसे उस केस पर फैसला दे दें। यही बात उसमें लिखी गई और उन्होंने दोनों ने अपने रूल्स में अमेंडमेंट कर लिया, तो अब कोई इलाज ही नहीं बचा था डीएलडी वालों के पास वहाँ पर। बिहार के मामले की नितिन जी ने कहा कि बिहार का मामला आप लास्ट पैराग्राफ उस जजमेंट का पढ़ लीजिए, उसमें रेशनल क्राइटेरिया वेटेज की बात नहीं लिखी हुई हो तो मैं चैलेंज करता हूँ। अब जो उसमें कॉमन मेरिट लिस्ट बनाने की है वो मामला डीबी में है, जिसमें बीएड ने इंटरवेन करके थर्ड पार्टी के रूप में एप्लीकेशन लगाई, उस एप्लीकेशन को खारिज कर दी गई है, वो आप देख सकते हैं वहाँ बिहार के हाईकोर्ट के मामले में केस उनको अपील को खारिज कर दिया है। अभी किसी ने हिमाचल प्रदेश की बात करी, हिमाचल के अंदर जेबीटी का जो मामला चल रहा है उसमें प्राथमिकता दे रखी है, उसमें काफ़ी जेबीटी का पक्ष मजबूत है, लेकिन वहाँ पर बीएड के वकील ने ही डेट मांगी थी। जब हाईकोर्ट ने तीन से चार सवाल एनसीटी से पूछे थे कि डीएलडी का भविष्य क्या है और आपने कानून बनाया तो एक केंद्रीय विद्यालय संगठन की मांग पर पूरे राज्यों पर कैसे थोप दिया। आपके पास वो भी पावर है कि, कि किसी को विशेष छूट दे सकते हैं तो छूट दे देते उनको। सबकी स्थिति अलग अलग है, जब कैंडिडेट अवेलेबल हैं, यही हिमाचल हाईकोर्ट का नीतिगत उस सॉरी हिमाचल गवर्नमेंट का नीतिगत फैसला था कि हमारे पास कैंडिडेट अवेलेबल है, तो आप ये कैसे थोप दिया, इनका भविष्य क्या। तब बैकवर्ड पर आते हुए तो बीएड के वकील के पास भी जवाब नहीं था, उन्होंने आगे डेट मांग ली और वो अभी अगस्त में लास्ट में सुनवाई है उसकी।
अभी इसी में जो साथ में नेशनल एजुकेशन ललित राठौड़ जी ने कहा कि स्टेट गवर्नमेंट के पास क्या पावर है बीएड बाहर करने को? हाँ पावर है। यदि पावर नहीं होती तो एनसीटी का कानून बनाया हुआ है कि साइंस मैथ का मामला अलग अलग होगा। आपको मालूम है कि साइंस मैथ की सीटें अलग अलग होगी, एनसीटी का बनाया। उसी एनसीटी के कानून को लेकर के हाईकोर्ट में गए थे राजस्थान में। क्या हुआ? राज्य सरकार के पास पावर थी और साइंस मैथ की कॉमन ही मेरिट लिस्ट बन पा रही और कॉमन ही सीटें रही। एनसीटी के कानून को नहीं बना पाए। सभी कानून हैं वो मैंडेटरी नहीं होते हैं। आप देख लीजिए उसमें एसपी शर्मा नाम के या उसमें सतीश शर्मा कुछ नाम से जो भी याचिका लगी हुई है, मुझे नाम पूरा याद नहीं है, लेकिन वो केस आप उसका जजमेंट पढ़ लीजिए। और आपको मालूम है केंद्रीय विद्यालय, नवोदय विद्यालय सब में साइंस मैथ की सीटें अलग अलग होती हैं, लेकिन राजस्थान में कॉमन है एनसीटी का कानून बनाने के बाद भी। आप डीएसएसबी का मामला देख लीजिए, आप पंजाब का मामला देख लीजिए, वहाँ सरकार ने बाहर कर दिया। डीएसएसबी केट कोर्ट का मामला, बिहार के अंदर प्राथमिकता का, हिमाचल का, गुजरात का, केरल का, कई राज्य हैं। पावर है तभी तो वहाँ वो लीगल एडवाइस लेकर के ही तो काम करते हैं। जो उनके एजी होते हैं इतने तो वो पागल होते नहीं है तो डायरेक्ट कर देते हैं, कुछ ना कुछ उनको लगता है। अभी इसमें कई और महत्वपूर्ण सवाल हैं। रीट एग्जाम पर आऊँगा मैं। महत्वपूर्ण सवाल ये है कि एक कैंडिडेट हैं, उन्होंने बड़ी असभ्य भाषा में, रश्मि नाम करके बड़ी असभ्य भाषा में कमेंट किया, गाली गलोच भी, गालियाँ वगैरह भी लिखी, लेकिन मेरे कमेंट फिल्टर की वजह से यूट्यूब गाइडलाइन के अकॉर्डिंग उन कमेंट को रिमूव कर दिया गया यूट्यूब के द्वारा। लेकिन कुछ कमेंट हैं वो बाकी थे। उन्होंने कहा कि बीएसटीसी को डर क्यों लगता है, बीएड वाले सिलेक्शन लेंगे, टैलेंट है और आप अपने फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड उन सभी में टैलेंट दिखाइए, वहाँ लीजिए ना, शर्म आनी चाहिए। कई तरह के असभ्य भाषा, वो शायद फर्जी चैनल है, मुझे नहीं लगता लड़की होती तो इस तरह का कमेंट करती, लेकिन फर्जी चैनल है, उसको भावी शिक्षक बनने जा रहे हैं। आप स्कूल के अंदर क्या भाषा यूज करेंगे, विचार मतभेद स्कूल में भी अलग हो सकते हैं, क्या ऐसी भाषा आप वहाँ यूज करेंगे? ये वो चैनल है जहाँ पर आपको हर तरह की बात लिखने के छूट देता है। आप अपने जो रिप्रेजेंटेटिव हैं बीएड की तरफ से, जो भी जितने भी लोग हैं उन सभी के चैनल पर आप कभी हिसाब किताब मांग लीजिएगा। आपको जो एक साथी ने अब्दुल ने कहा था कि बीएसटीसी संघर्ष समिति के चोर हैं, आप एक बार वहाँ जो साहूकार हैं वहाँ हिसाब मांग लीजिए, आपको ब्लॉक कर देंगे। जो लोग कह रहे हैं कि ये आपको कई तरह की आलोचना करने का अधिकार है, आप कर सकते हैं। ये वो चैनल है जहाँ पर आलोचना करते हैं, आपको जवाब मिलता है। उन लोगों के चैनल की तरह नहीं है जहाँ पर डायरेक्ट ब्लॉक कर दिया जाए और जय जयकार के नारे लगे उन्हीं को रखा जाए। वो वो सभी लोग करते हैं जो भी जितने हैं उनके, ये वो लोगों का चैनल है। ओपिनियन, विचार, मतभेद अलग हो सकते हैं और उससे बहुत कुछ सीखने को भी मिलता है। इसी के साथ में ईश्वर राउत जी ने कहा कि बारहवीं प्लस बीएसटीसी और ग्रेजुएशन प्लस बीएड का दोनों का लेवल अलग अलग है, तो इनका हाई लेवल है ग्रेजुएशन वालों का, बीएड वालों का।
कोई वहाँ पर साइंटिफिक फार्मूला और अप्रोच नहीं पढ़ानी होती है, साइकोलॉजिकल मेथड से पढ़ाना होता है। वो सबसे बड़ी अहम इंपॉर्टेंट रोल होता है साइकोलॉजी का, वो दोनों का डिफरेंस है, यही चीज़ वहाँ है। बाकी कह गड़े जो भी है वो वही आप पढ़ाओगे, वही लोग आप पढ़ाओगे, लेकिन बच्चों को टैकल करना और साइकोलॉजिकल प्रोसेस और पढ़ाने की कला जो बच्चों की है वो आपको हायर क्लास की है तो उनको पाँचवीं तक की है, वो डिफरेंस सबसे बड़ा अहम रोल होता है। पीरिया शर्मा जी ने पूछा कि एन आई ओ एस से डी एल डी कोर्स के बारे में डाउट क्लियर कीजिए, मान्य है या नहीं। अभी आसाम हाईकोर्ट में एन सी टी ने एक एफिडेविट जमा दिया जिसको लेकर के कुछ भी डाउट क्लियर नहीं हो रहा है, वो उसको लेकर के मैं जल्दी एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें पहले कुछ कही अभी कुछ कही, उसको लेकर के स्टॉपल करके कोई कानून वहाँ पर एनसीटी को डाटा भी गया है, उस पर क्या लेकर के आती है उसके बारे में वीडियो बनाऊंगा, आप इंतज़ार कीजिए। संजय जी ने इसी के साथ सुखराम जी ने पहले कहा था कि हाईकोर्ट के कानून को, हाईकोर्ट को केंद्र सरकार के कानून को रद्द करने का अधिकार नहीं है, ये बात उन्होंने कही थी। मैं उनको ये कहना, उनको जवाब दे दिया कि जो बॉम्बे हाईकोर्ट, बॉम्बे के कैंडिडेट ने केंद्र सरकार के कानून के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में गया था, सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था, मैंने पीछे वाले वीडियो में बताया कि ये गलत अवधारणा फैलाई जा रही है कि हाईकोर्ट रद्द नहीं कर सकता, हाईकोर्ट निरस्त कर सकता है। अनुच्छेद 226 के तहत याचिकाकर्ता को सलाह दी कि आप लाइब्रेरी में जाकर के पढ़ कर आओ, कर सकता है। और इसी के साथ में सुखराम जी ने उस बात का जवाब कहा कि आप कुछ भी कहो लेकिन आप अपना पक्ष बहुत सही तरीके से, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। उन्होंने कहा कि 2012 में बीएड शामिल इसलिए हार गए थे बीएड वाले कि एनसीटी का कानून नहीं था, कोर्ट कानून से फैसला देता है, नियम से। मैं सही बात कह रहा हूँ, उस समय ये भी उस कानून, उस फैसले में ये भी लिखा गया है कि दोनों का सिलेबस अलग है, दोनों का पैटर्न अलग है, दोनों की चीज़ें अलग है। उस समय भी ब्रिज कोर्स था, तब भी आप लोगों को बाहर कर दिया था, आपको मालूम होगा। एनसीटी कोर्ट नियम से फैसला देता है, उसमें कानून बनाने की प्रक्रिया और उसमें बनाने के बाद की स्थिति और पहले की स्थिति, उसके चर्चा का विषय जो जे एस वर्मा कमीशन का बहुत बड़ा है अहम रोल है और उसमें सिलेबस का बहुत बड़ा रोल है, वही चीज़ मैं बता रहा हूँ। उस फैसले में कोई और बातें लिखी हैं वो भी आपको पढ़नी चाहिए थी। संजय जी ने कहा कि पूरी महाभारत ना बताएं, ये बताएं कि बीएड वाले लेवल वन की तैयारी करें या नहीं करें। मैं उनको सलाह देता हूं कि वही चोट होगी जैसे 2012 में हुई थी, उसी तरीके से फैसला आएगा कुछ दिन पहले और बाहर हो जाओगे और ना लेवल वन के रहोगे ना लेवल टू के। आप ये वीडियो और जो दो तीन वीडियो हैं वो सभी सुन लीजिए, उसी हिसाब से आएगा। बीएड वाले बाहर होंगे और एक ही लाइन में मैंने बात कह दी पूरी महाभारत, आप समझने के बाद आपको ये कहानी समझ में आ भी जाएगी। इसी के साथ में जो आ, किसी ने कहा कि आप ना B S T C B Ed की तरफ किसी तरफ नहीं बोल, जो फैक्ट होता है वो मैं बताता हूँ और उसका मॉरल वीडियो में बताता हूँ। आप पूरा वीडियो देखोगे तो सभी आपके डाउट क्लियर हो जाएं। सुरेश सौरभ द्विवेदी ने कहा कि बीएड वाले इसके बहकावे मत आओ, ये डरा रहा है। मैं डरा नहीं रहा, जो तथ्य के साथ बात रखता हूँ। जो लोग कहते हैं कि बीएड शामिल होगी वो कभी आप लोगों को एक भी प्रमाण लेकर के नहीं दिखाया, मात्र इतना कहते हैं शामिल होगी तैयारी करो, चोट होगी तब वो चैनल बंद कर लेंगे या बाद में बोलेंगे ये कोर्ट का फैसला है, हम क्या कर सकते हैं, हमने पूरी मेहनत करी, इतना ही रहेगा। लेकिन प्रमाण दे करके कभी नहीं कहेंगे, इतना ही कहेंगे कहेंगे एनसीटी ने बनाया कानून। एनसीटी का आप साइंस मैथ का मामला उठा के देख लीजिए, डीएसएसबी का बिहार का मामला तो देखिए आप, वहाँ पर वेटेज देने का एक हाईकोर्ट फैसला कहता है, कहीं ना कहीं जा कर के बहुत बड़ा अहम रोल होता है जहाँ पर एनसीटी कानून को चैलेंज नहीं किया गया। यदि वहाँ पर बिहार के अंदर उसी समय एनसीटी कानून को चैलेंज कर देते तो प्राथमिकता देने की जहाँ बात कह दी गई है वहाँ पर यह मान लीजिए कि वहाँ कानून रद्द हो जाता। लेकिन आप इंतज़ार कीजिए, राजस्थान में भी जल्द होगा। यूपी का मैटर बताया, फाइनल डिसीजन कब आएगा किसी ने पूछा था, फाइनल डिसीजन एग्जाम से जस्ट पहले आएगा। तैयारी सोच समझ करके करें। गोविंद सिंह जी ने कहा कि डीएल 2013 से फिर से डीएलडी कोर्स शुरू हुआ, पहले बंद कर दिया गया था। हाँ, बात सही है आपकी, पहले एनसीटी बनी थी, उसके बाद कई कमियां रह गई थी, तब अलग अलग राज्य अपने अपने हिसाब से कर लेते थे, इंस्टीट्यूट वगैरह नहीं थी, कई बदमाशियां करते थे। उसको रोकने के लिए कई बार कमीशन गठित किया गया, कई बार रूल्स में पावर में अमेंडमेंट करके दी गई। उसके बाद से पंद्रह बीस साल से कोई भी बंद नहीं हुआ और एनसीटी एक इंडिपेंडेंट अथॉरिटी है, उसमें कोई दखल अंदाजी नहीं दे सकता। उसकी कानून बनाने की प्रक्रिया उस कमीशन ने, सुप्रीम कोर्ट ने कई बार उनको बताया भी है, वो आप देख सकते हैं। अब जो रीट एग्जाम 26 सितंबर को होगी या नहीं होगी, साथियों रीट एग्जाम 26 सितंबर को ही होगी। लोग आपको बहका रहे हैं, आपको भ्रमित कर रहे हैं, भ्रमित मत होइए। आप उसी एग्जाम डेट को मान करके तैयारी करें, वो कुछ भी तथ्य रखें, लेकिन एग्जाम उसी दिन होगी। गवर्नमेंट बहुत गंभीर है उस बात को लेकर के, क्योंकि वोट बैंक खराब हो जाएगी। गवर्नमेंट को पता है रीट ही है जो उनकी सरकार बनाती है और सरकार खोती है। तो आप ये समझ लीजिए आगे नहीं खिसकाएगी गवर्नमेंट। और इसी के साथ में जो लोग एग्जाम आगे खिसकाने की बात कहते हैं, उनके कौन लोग हैं वो, वो एक वीडियो आएगा, वो ज़रूर देखिएगा। उसमें मैं बताऊंगा कि कौन लोग हैं, किस प्रकृति के लोग हैं जो इस एग्ज़ाम को आगे सरकाने के लिए आपको बोलते हैं। वो बड़ा रोचक है, आप ज़रूर देखिएगा।